टीना अपने क्लास में बैठी थी। टीचर पढ़ा रही थी और सारे स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे, लेकिन क्लास में होने के बाद भी टीना का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा था। वो कुछ उदास उदास बैठी थी। टीना को पेट में कुछ दर्द हो रहा था, इसलिए वो वॉशरूम गई। उसका दर्द इतना ज्यादा था कि उसको स्कूल से हाफ डे लेकर घर जाना पड़ा। घर जाते वक्त टीना एक प्रेगनेंसी टेस्ट वाले प्रोडक्ट का एड देखती है और डर जाती है। फिर टीना घर जाकर प्रेगनेंसी टेस्ट करती है और रिजल्ट्स का वेट करती है। अपने बॉयफ्रेंड के साथ स्पेंड किए हुए टाइम को याद करती है और प्रेगनेंसी टेस्ट किट को देखती है। टेस्ट पॉजिटिव आता है। टीना बहुत टेंशन में आ जाती है और सोचती है कि अपने पेरेंट्स को क्या मुंह दिखाएगी। तभी बाहर से उसके पेरेंट्स की चिल्लाने की आवाज आने लगती है। अपने पेरेंट्स की लड़ाई को देखकर टीना बहुत दुखी होती है और अपनी बात किसी को नहीं बताती। अगले दिन टीना स्कूल जाकर देखती है कि उसका बॉयफ्रेंड किसी और लड़की के साथ टाइम पास कर रहा है। टीना उसके पास जाती है और बताती है कि वो प्रेग्नेंट है और उसके पास बच्चे की केयर करने के लिए पैसे नहीं हैं। राहुल उसको डांट देता है और वहां से चला जाता है। टीना दुखी होकर अपने क्लास में जाकर बैठ जाती है। टीना की मां उसके रूम में सफाई करने के लिए जाती है। तभी उसकी नजर टेबल पर रखी प्रेगनेंसी टेस्ट किट पर पड़ती है और उसको देखकर टीना की मां के होश उड़ जाते हैं। उदास टीना स्कूल के बाद अपने घर चली जाती है। टीना की प्रेगनेंसी के बारे में उसकी मम्मी टीना के पापा से बता देती है। टीना जब घर जाती है तो उसके पापा उसको बहुत डांटते हैं और घर से निकाल देते हैं। घर से जाने के बाद टीना पार्क में जाकर एक बेंच पर बैठ जाती है और रात तक उसी बेंच पर उदास बैठी रहती है। तभी कुछ देर बाद वहां तेज बारिश होने लगती है।
टीना की मम्मी पापा उसको अपने साथ घर लेने के लिए आते हैं। टीना की मम्मी दौड़ती हुई टीना के पास पहुंचती है और उसको गले लगाकर बहुत रोती है और अपने साथ घर ले जाती हैं। टीना अपने रूम में जाकर सो जाती है और उसके मम्मी पापा इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालते हैं। अगले दिन टीना की मम्मी उसको एक हॉस्पिटल में अबॉर्शन करवाने के लिए लेकर आती हैं। टीना बेंच पर बैठी वेट कर रही है और उसकी माँ डॉक्टर से बात करती है। तभी वहां पर एक बच्ची टीना के पास आकर खेलने लगती है और टीना अपने बच्चे के बारे में सोचती है। तभी टीना को नर्स ऑपरेशन के लिए बुलाती है। कुछ साल बाद टीना अपने ऑफिस में बैठी काम कर रही होती है। तभी उसकी सेक्रेटरी उसको कुछ बताती है। टीना ऑफिस से चली जाती है। टीना एक बच्ची से उसको स्कूल जाकर मिलती है। पांच साल पहले पहले टीना टीना हॉस्पिटल से भाग जाती है और अपने पापा से अबॉर्शन करवाने के लिए मना कर देती है। उसके पापा उसको गले लगाते हैं। तभी वहां पर उसका बॉयफ्रेंड राहुल आता है और उसको अपने गलती का एहसास होता है।